आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नोट ब्लॉक एप्लीकेशंस के बारे में। ये ऐप एप्लीकेशंस काफ़ी बढ़िया है, इसमें आपको काफ़ी अच्छी अच्छी फीचर्स देखने को मिल जाएगा। ये एक documents, photo, ID card scanning applications है। आप लोगों में से बहुत सारे लोग कैमस्कैनर, adobe scan का यूज़ किया भी होगा और इसका नाम सुने भी होंगे और काफ़ी लोग इसका यूज़ भी करते होंगे। इसमें से मुझे नोट ब्लॉक एप्लीकेशंस काफ़ी पसंद आया, काफ़ी बढ़िया लगा, इसका फीचर्स काफ़ी बढ़िया लगा हमको। तो चलिए जान लेते हैं नोट ब्लॉक एप्लीकेशंस के बारे में।
सिंपली आपको गूगल प्ले स्टोर से नोट ब्लॉक एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ओपन बटन पे क्लिक कर देना है। ओपन बटन पे क्लिक करने के बाद आपका नोट ब्लॉक एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आप उसको अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद आपका नोट ब्लॉक एप्लीकेशंस का इंटरफेस कुछ इस टाइप को आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ से किसी भी डॉक्यूमेंट्स को, Id card को, फ़ोटो को आप यहाँ से स्कैन कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी फ़ोटो डॉक्यूमेंट्स अगर आपका आपके गैलरी में है तो आप यहाँ से जाके चूज़ कर सकते हैं। चलिए हमको दिखाते हैं, लाइव दिखाते हैं आपको एक डॉक्यूमेंट्स का फ़ोटो का स्कैन करके आपको डॉक्यूमेंट्स का स्कैन करने के बाद आपको कैसा कैसा पिक्चर क्वालिटी होगा आपको हम दिखाते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। किसी भी डॉक्यूमेंट्स को आप यहाँ से फ़ोटो आसानी से ले लेंगे। फ़ोटो लेने के बाद आपका कोई भी डॉक्यूमेंट्स होगा आपको स्कैन हो जाएगा। इसके बाद स्कैन होने के बाद आप यहाँ से जो ग्रीन वाली जो बॉर्डर है इसको आप एडजस्ट कर लेंगे। जहाँ तक आपको स्कैन करना है वहाँ तक आप इसको लेके जाएंगे और उसको आप आसानी से क्रॉप कर लेंगे। इसके बाद इस साइन वाले बटन पे अगर आप चाहते हैं इसको रोटेट करना तो आसानी से रोटेट कर सकते हैं। आप यहाँ से क्रॉप आसानी से कर सकते हैं। इसके बाद आप इस साइन वाले बटन पे क्लिक करके डॉक्यूमेंट्स को आसानी से स्कैन कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया आपको पिक्चर क्वालिटी आपको देखने को इसमें मिल जाता है। अगर आप चाहते हैं कि मेरा डॉक्यूमेंट ब्लैक एंड वाइट में अगर कन्वर्ट करना चाहते हैं, ब्लैक एंड वाइट में आपको डॉक्यूमेंट लेना चाहते हैं तो इस कलर वाले आइकन पे क्लिक करके इसको ब्लैक एंड वाइट में कन्वर्ट कर लेंगे यहाँ से, तो ये ब्लैक एंड वाइट में आ जाएगा। काफ़ी पिक्चर क्वालिटी इसका काफ़ी बढ़िया है। इसके बाद डॉक्यूमेंट्स में इसको करना चाहते हैं तो डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे। फ़ोटो में करना चाहते हैं तो फ़ोटो में क्लिक करेंगे। इसके बाद अगर ओरिजिनल जो भी आप चाहते हैं कि मेरा जो डॉक्यूमेंट्स है वो ओरिजिनल रहे तो आप इस पर ओरिजिनल पे क्लिक करके इसको ओरिजिनल आप कर सकते हैं। चलिए हम नोट ब्लॉक में इसको करके इसके बाद इसको सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद आपका इसमें डॉक्यूमेंट्स फाइल में सेव हो जाता है। अगर आप चाहते हैं किसी को शेयर करना चाहते हैं तो इसमें आप शेयर कर सकते हैं, काफ़ी आसानी से शेयर कर सकते हैं। इसका आप नोट्स बना सकते हैं, किसी भी चाहते हैं इसका नोट्स बनाना तो यहाँ से आसानी से नोट्स बना सकते हैं। इसके बाद आप थ्री डॉट लाइन पे क्लिक करके इस फाइल को, इस डॉक्यूमेंट्स को अगर आप चाहते हैं गैलरी में सेव करना तो यहाँ से आसानी से गैलरी में सेव कर सकते हैं। यहाँ से डायरेक्ट सेंड ईमेल पे क्लिक करके ईमेल सेंड कर सकते हैं। यहाँ से स्टोरेज में सेव कर सकते हैं। अगर आपका कोई फाइल यहाँ से गलती से डिलीट हो जाता है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ से आप इस थ्री डॉट लाइन पे क्लिक करके यहाँ से ट्रेस फाइल में जाके आप यहाँ से इसको आसानी से री स्टोर आसानी से कर सकते हैं। इसको आप यहाँ से री स्टोर यहाँ से रीस्टोर आसानी से कर सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है, काफ़ी इसकी पिक्चर क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त की इसके, इसकी पिक्चर क्वालिटी है। अगर आप चाहते हैं कोई डॉक्यूमेंट्स को क्लाउड में अगर स्टोर कर रखना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको गूगल ड्राइव से कनेक्ट करके आप आसानी से इसमें डॉक्यूमेंट्स को क्लाउड में ऑटोमेटिक जो है सिंक्रोनाइज़ करके रख सकते हैं। बाद में कभी अगर आपको ज़रूरत पड़े तो यहाँ से आप डाउनलोड करके आसानी से इसको रख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए।